गाजीपुर से लेकर लखनऊ तक बाहुबली विधायक mukhtar ansari के परिजनों और उनसे जुड़े लोगों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई ने purvanchal की राजनीति में तूफान ला दिया है। गाजीपुर, मऊ, आजमगढ़ के बाद अब लखनऊ में भी ऐसी ही एक कार्रवाई करते हुए डालीबाग कॉलोनी में बनाई गई एक टावर बिल्डिंग को जे सी बी लगाकर ध्वस्त कर दिया गया। बताया जा रहा है कि यह बिल्डिंग mukhtar ansari के बेटों के नाम दर्ज है। इस कार्रवाई के बाद यूपी के CM yogi adityanath के निजी ऑफिस के आधिकारिक ट्विटर हैंडल से एक ऐसा ट्वीट हुआ है जिसने माहौल को और भी गर्मा दिया है। CM yogi adityanath के इस अकाउंट से चार ट्वीट किए गए हैं। हम क्रमवार तरीके से आपको ये ट्वीट दिखा रहे हैं। अभी आप अपनी स्क्रीन पर mukhtar ansari को केंद्र में रखकर किया गया पहला ट्वीट देख रहे हैं। इस ट्वीट में लिखा है कि माफिया mukhtar ansari के काले साम्राज्य के अंत का समय आ गया है। ट्वीट में दी गई जानकारी के मुताबिक अब तक छाछठ करोड़ की अवैध संपत्ति जब्त हो चुकी है। गिरोह के संतानवे साथी पुलिस हिरासत में हैं। अब आप इसी क्रम में किया गया दूसरा ट्वीट भी देखें। यहां भी yogi adityanath के ऑफिस की तरफ से कहा जा रहा है कि मुख्तार हो या कोई और, जन भावनाओं के अनुरूप कार्रवाई जारी रहेगी। इसी तरह दो अन्य ट्वीट में yogi adityanath के ऑफिस ने लिखा है कि अपराधियों की अवैध संपत्तियों के उपभोग से हुई किराए की वसूली तथा इनके डिमोलिशन का खर्च भी अपराधियों से ही वसूला जाएगा। उन्होंने ऐलान किया कि अवैध निर्माण कराने के षड्यंत्र में शामिल माफिया mukhtar ansari, उनके पुत्रगण और इस षड्यंत्र में शामिल सभी व्यक्तियों के विरुद्ध सुसंगत धाराओं में मुकदमा दर्ज कर वैधानिक कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि लखनऊ में हुई इस कार्रवाई से पहले गाजीपुर के अंधऊ स्थित एयरपोर्ट की एक जमीन को भी कब्जा मुक्त कराया गया था। इस मामले में भी आरोप mukhtar ansari के करीबी पर ही लगा था। पुलिस के मुताबिक अंधऊ एयरपोर्ट की सरकारी जमीन पर किए गए कब्जे को खाली कराते हुए लगभग छत्तीस करोड़ से अधिक की सरकारी संपत्ति को कब्जा मुक्त कराया गया था। इसी तरह मंगई नदी पर मुख्तार के एक करीबी द्वारा बनाए गए अवैध पुल को भी ध्वस्त किया गया था। बाकायदा जे सी बी लगाकर पुल के पाए तोड़े गए थे। mukhtar ansari के परिजनों और समर्थकों के शस्त्र लाइसेंस भी निलंबित करने की कार्रवाई शुरू हुई थी। यानी प्रशासन ने अब चारों तरफ से बाहुबली विधायक mukhtar ansari को घेरना शुरू कर दिया है। अब ये देखना होगा कि बाहुबली विधायक की तरफ से इन कार्रवाई को लेकर क्या बयान सामने आते हैं। ऐसी और भी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।